हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लाल भाजी जो साग होता है ना, उसके कोफ्ते की रेसिपी। और कोफ्ते को ना मैं फ्राई भी नहीं करने वाली हूँ, बिना तेल का बताऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करना, स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले ना इधर हम बना लेंगे ग्रेवी के लिए मसाला। तो इधर ना डाल देंगे अदरक, मिर्च और थोड़ा सा डाल देंगे लहसुन की कलियाँ, खड़ी वाली धनिया डाल देंगे, सौंफ डाल देंगे और इधर प्याज डाल देते हैं हम तीन तीन प्याज ली हूँ मैं, मीडियम साइज़ के थे। तो इधर डाल के ना इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको पीस लेंगे। तो इसको ना बारीक पीस लेना है हमें। तो ये देखिए पीस गया है। अब इसी में ना हम क्या करेंगे, टमाटर भी डाल के पीस लेंगे। तो ये देखिए पीस गया टमाटर भी। अब इसको हम साइड में रखेंगे। अब हम बनाएँगे कोफ्ते अपने। तो शायद ही आप ये वीडियो देखे होंगे यूट्यूब में, मुझे तो नहीं लग रहा हो देखे होंगे आप, बट ये रेसिपी बनाएँगे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी, ज़रूर ट्राई करना और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो क्या करना है ना, सबसे पहले तो इधर जो लाल भाजी होती है अच्छे उसको अच्छे साफ करके और कट कर लेना है। फिर इसमें हम जो प्याज और अदरक वाला पीसे थे ना वो डाल देंगे एक चम्मच। इसमें हम डाल देंगे नमक, थोड़ा सा ग्रीन वाली चटनी हल्का डाल देते हैं और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो बेसिक मसाले हमें डालना है, ज़्यादा नहीं, ये गरम मसाला डाल देंगे थोड़ा सा और भुना हुआ जीरा भी डाल देते हैं और इसको ना हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेते हैं। तो पहले ना आपको ऐसे ही मिक्स करना है, पानी नहीं डालना है क्योंकि जो साग होता है ना उसमें ऑलरेडी पानी छोड़ता है नमक डालने के बाद। तो ये देखिए मैं इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करूँगी और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें बेसन डालेंगे। हमें फिर ज़रूरत पड़ेगा उतना हम डालते जाएँगे। तो पहले हम थोड़ा सा बेसन डालेंगे और हाथ से ऐसे आपको मसलते जाना है जिससे जो पानी उसका रिलीज़ होगा, निकलेगा। तो ये देखिए मैं बेसन डाल दी हूँ। अब इनके कोफ्ते के लिए हमारा ये जो डो है वो रेडी हो गया है। तो मैं ऐसे बना के देख लेती हूँ कि ऐसे कोफ्ते बन रहे हैं हमारे कि नहीं। अगर नहीं बनेगा तो फिर हमें और बेसन ऐड करना पड़ेगा। तो ये देखिए बन रहे हैं कोफ्ते। तो बस अब हम क्या करेंगे, चलिए ग्रेवी बना लेते हैं। तेल गरम कर लेंगे, इधर तेल गरम हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे जीरा, राई और मेथी। उसके बाद प्याज वाला जो पेस्ट था वो डाल देंगे। इनको हम भूनेंगे थोड़ा देर। तो थोड़ा देर हम भूनेंगे पहले इसको। तो मसाला थोड़ा अच्छा भुनना चाहिए हमारा, जो कोई भी सब्जी हो मसाले वाली, अगर मसाला नहीं भुना रहेगा ना तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं रहती है। तो बस इधर ना आपको डाल देना है अब सूखे मसाले। प्याज थोड़ा जब भुन जाएगा तो डाल देंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और इसको भी हम भूनेंगे। इसको भूनने के बाद ना जो हम टमाटर पीसे हुए थे ना, टमाटर को डाल देंगे।
तो जो कोफ्ता ना उसमें हम नमक थोड़ा सा ही डालें, ज़्यादा नहीं डाले हैं, क्योंकि हम जो फिर ग्रेवी में भी डालेंगे ना तो फिर ज़्यादा हो जाता है, इसलिए इधर हिसाब से ही आप नमक डालना। और इधर ना ये टमाटर की भी पेस्ट हम डाल दिए हैं। तो अब बस अब ग्रेवी को अच्छे से हम भूनेंगे, थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे इधर, ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, बस थोड़ा सा ही डालेंगे। फिर ऐसा लगेगा ना तो और डाल देंगे, क्योंकि कोफ्ते में भी रहेंगे नमक तो फिर वो ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये देखिए इसको हम ऐसे ढक देंगे थोड़ा देर के लिए। तो ढकेंगे नहीं, सॉरी, इधर ना हम कोफ्ते बनाएँगे तो बिना तेल का कोफ्ते बनाने वाले हैं ना, तो इधर क्या करेंगे, छन्नी ले लेंगे, जिसे अपन दूध वगैरह छान मतलब ढकते हैं ना, वही ले लेंगे। और इधर ना ऐसे पकौड़े जैसे हम बना लेते हैं छोटे छोटे से। तो ये देखिए ऐसे हम बना लेंगे और इसको हम ढक के तो थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देते हैं हल्का सा, जिससे जले नहीं हमारा जो मसाला है। और गैस को ना एकदम मीडियम फ्लेम में, एकदम स्लो में आपको रखना है और ढक के पकने देंगे हम। तो आपको ना इधर ढकना है करीबन दस मिनट के लिए, दस से बारह मिनट में अच्छे से कोफ्ते हो जाते हैं। और ये देखिए हो भी गए, हम निकाल लेते हैं। मसाला भी हमारा अच्छा सा भुन गया है, थोड़ा सा और भुनेंगे मसाले को। आप देख रहे हैं साइड से ना तेल छोड़ दिया है, तो मसाला भी अच्छे से भुन गया है। अब इधर ना हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ढक के पका लेंगे और इसमें हम पानी ऐड करेंगे अब। तो हमारे जो कोफ्ते हैं वैसे भी अच्छे लगते हैं, अगर आप फ्राई करना चाहते हो ना तो फ्राई भी कर सकते हो। और इधर ना मैं पानी पानी की जगह ना मैं वो डाली पनीर, हमारे जो दूध फट गया था ना तो उसका जो पनीर बनाते, पनीर का जो पानी रहता है ना, बस वही मैं ऐड कर दी हूँ। आप सादा पानी भी ले सकते हो। उसको लेके यहाँ पानी डालने के बाद दो कप पानी डाली हूँ और ढक के हम पकने देंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से उबाल आ गया है। अब सारे जो कोफ्ते हैं ना उनको हम डाल देंगे इसमें। तो ये देखिए कोफ्ते डाल देते हैं और इसको हम चला देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी ज़्यादा इसलिए डाली हूँ क्योंकि ये सोक करेगा, सोकेगा। गरम मसाला डाल देंगे और इधर डाल देते हैं, हम ढक देंगे गरम मसाला डाल के। तो ये देखिए सब्जी रेडी हो गई है। इसमें लास्ट में हम डाल देते हैं हरा धनिया और इसको मिक्स कर लेते हैं। तो कोफ्ते हमारे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं, तो थोड़ा आराम से इधर ना हम चलाएंगे और अब हम निकाल लेते हैं अपनी सब्जी। तो इसको आप रोटी के साथ, पराठे के साथ या चावल के साथ इंजॉय करो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी आपको। दिखाती हूँ मैं कोफ्ते कितने सॉफ्ट हैं, ये देखिए बहुत ही आसानी से टूट रहे हैं। तो ज़रूर आप ट्राई करना, बहुत ही अच्छा लगेगा ये रेसिपी आपको। और अच्छा लगे ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you so much friends. Okay friends, bye, take care.